है अब्रीवान वेल्कम बैक टू जोई वी दिशा तो आंसोरी मेरा अभी भी गला थोड़ा सा खराब है तो मैं आज फाइनली पार्ट थ्री आपके लेकर आई हूं जो कि दिवाली से रिलेटेड होने वाले हैं सारे डिये वाइस आपने पहले भी जो दो पार्ट में थे मिट्टी के कुलर जो कि मुझे आइस क्रीम में आय थी तो वही यूज करें आपको चाय की दुकान पर एजीली आपको मिल जाएंगे तो यहां आप मैं अक्रिलिक कलर से उसे पेंट करूंगे आप कोई भी डार कलर जूज कीजीगा क्योंकि दिवाली के लिए बना रहे है लगे तो लाइट कलर जो कर एंग तो थोड़ भी यूज करेंके तो तो एज यह फूर अइसे रख सकते हैं हमें इसे तो प्र ऊपर उंपर और नीचे बनाइट कर देंगे आप चाहे तो सिंबल आहीं कोई दिज़ाइन आती है तो आप पॉलका डूर्ज भी कर सकते हैं बीच में यहाँ पे मैं फैवी बॉन की बाद से मिरर लागाऊंगे और उसके उपर भी मैं डेकॉरेशन कर दूगी आज मैं आपके साथ लास्ट मिनित दिवाली डेकॉर शेयर कर रही हूँ तो यह मिट्टी के कुलर इसलिए मैंने यूज की है गा अगर आपके पास यह नहीं है तो आपको आइस क्रीम की शॉप में यह बहुत ही इसलिए मिल जाएंगे या तो फिर चाय की दुकान पर आपको मिल ही जाएंगे यह दिखने के बाद बहुत ही खुबसुरा लगते हैं आपको जरूर पसंद आया होगा नेक्स्ट डिएवे हमारा थाली डेकॉरेशन करने वाले हैं बहुत ही सिंपल से मैंने रखा है आप कोई भी ट्राडिशनल कपड़ा ले लिजे जो मैंने आपको पहले भी शेर किया था कि यह मैंने अपने फर्स्ट डिवाली डेकॉरू में भी यूज किया था वहीं यहां पर मैं राउंड में कट करके फैविकॉल की मदद से सिष्टिक कर दूगी फैस्टिवल में हम भर-भर के कलर यूज कर सकते हैं क्योंकि मैं से जसे बहुत पसंदे क्योंकि हम बहुत सारे कलर को न ऐसे यूज़ कर सकते हैं कॉम्बिनेशन के साथ हम इसे डेकोरेट भी कर सकते हैं अब मैंने यहाँ पर लेसिस ले ली है आप कोई भी लेसिस ले जी ले पुम पुम वाली लेसिस होती है दिवाली के दिन लक्षमी पूजन के दिन हम इसे यूज़ तो करते ही हैं बट अगर आप दिवाली के बाद भी इसे यूज़ करना चाहते हैं तो नॉर्मल कोई भी पूजा वगेरा में आप इसे यूज़ कर सकते हैं अगर आपको बीच में जगा खाली लग रही है तो मैं आपे स्वस्तिक ड्रॉ कर रहे हूं और उसके उपर में बीड्स जो होते हैं वो लगा दूगी आपके पास बीड्स नहीं है तो पॉम-पॉम की कोई भी लेसिस लगा दीजे पॉम-पॉम लगा दीजे मेर लगा दीजे कुछ भी आप कॉम्बिनेशन करके यहां पे बीच में बा सकते हैं ठाली को मैंने इसलिए simple रखाए कि लाश्ट मिनित में हमारे पास जो भी सामान अवेलेबल होता है उसी से बनाते हैं तो मेंने भी मेरे पास जो भी सामान अवेलेबल था इतने सारे मेरी DIYs बनाएं उसी में से मैंने थोड़ा-थोड़ा सामान करके ये थाली बनाई है और मैंने बहुत बार आपके शार शेर भी किया है कि मैंने थाली कैसे बनाई है आप अगर मेरे प्रिवेस वीडियो भी चेक आउट कर सकते हैं तो मुझे इंस्ट्राग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं वहां पर भी मैंने बहुत सारे DIYs ओलेडी शेर किये हैं तो आजकल लास्ट एंड क्विक DIY जो है रंगोली हम सब रंगोली ऐसे नौर्मली कलर से तो बनाते हैं हाँ अग एकृल्ट कर दिन पाते हैं सकते हैं उसे उपर गोल्डण एकृलिक कलर से ऊंड़ कर और पर जो होते हैं उसे वुपर आप उसके बेट्स कर सकते हैं तो फिर चेजन बेकोरेशन कर सकते आपके साथ बताूँगी कि मैंने कैसे अच्छे से इंसे कैसे कीया है तो यह सकते डोड उसके उपर मैं आपके ठाइमंड की चेन और जो कहलर की बोलड होते बहुत्या है बनने के बाद आज उपर लगोड गोल्ड कालर की अजया पर कैसे बना सकते हैं और उसे किसे डेकोरेट कर सकते हैं na при वह रगाने में या कुछ लगाने में और फिर अपने दिशा सकते हैं यह दिखने भी बहुत तो जब बीच में दिया भी रखते हैं तो बहुत ही खुबसूरत निकल के आती है आपके पास बीच में कुछ भी सामान अवेलेबल होता है तो आप वहां पर डेकुरेट कर सकते हैं मेरे पास यह जो गोटा पट्टी का एक फ्लावर था तो वेने बीच में यहां पर सब में लगा दिया है तो मैंने जो यह शेप में चार पीस कट कर दिया थी तो उसे मैंने सेम रखा है और बीच में जो मैंने राउंड कट किया था उसके इस कलर का डेकुरेट करके मैंने कम्पलीट कर दिया है आप मैं आपको से लगा के भी दिखाऊंगी कि इसे आप कैसे रख सक तो अब आप यह बिल्कुल नहीं कहेंगे कि मुझे भी एक्रील कलर की रंगुली नहीं है बट आप इसे अपने घर पे ओल्डी सीडी की मदद से बना सकते हैं आप इसमें अलग अलग वेराइटी भी बना सकते हैं बहुत सारे कलर्स एड़ कर जकते हैं तो यह वाली रंगु की बहुत बहुत बताई हो तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए चेक केर एंड बाई बाई